दुश्टों किसी भी एक्जाम को बैतरीन अंकों के साथ क्वालिफाई करने के लिए जरूरी है कि आप उसके एक्जाम पैटर्न को समझें और ये भी जाने कि जो परिछा में प्रशन आते हैं किस लेवल के आते हैं उनका श्लैबस क्या है अगर हम बात करें यहाँ पर आप उने इस वीडियो को क्लिक किया है सीटेट पेपर वन पेपर टू दोनों का हिशलेबस बताएंगे एक्जाम कोश्चन कैसा आता है कैसे आप क्वेश्चन को हल करते हैं सारी चीजों की जानकर ये एक मातर वीडियो में आपको मिलेगी इसलिए वीडियो को आंतर तक देखि जो सीटेट का एक्जाम होता है अगर हम बात करें पेपर वन की तो यहां पर पांच विशे से कुल 150 क्वेश्चन आते हैं निगेटिव मार्किंग अभी तक नहीं है पहले ये परिक्षा ओफलाइन होती थी तब भी निगेटिव मार्किंग नहीं थी अभी भी होते हैं यहां पर अगर हम बात करें तो बालविकासियूम सिक्षा साष्ट जिसके 30 क्वेश्चन आने हैं इसका डेटेल्स लेबस आपको इसी वीडियो में बताया जाएगा गडित की बात करें तो 30 क्वेश्चन आने जिसमें 15 क्वेश्चन आपकी होंगे चोडगटाना आ रही तो बच्चों को उसको आप कैसे स्वाल्व करेंगे किसी वी समस्या का समाधान कैसे करेंगे किस विदी के माध्यम से आप गडित को बहतर पढ़ा सकते हैं गडित में जो कठिनाईया आतिन को कैसे दूर करेंगे इन सब पर आधारित लगबग 15 क्वेश्चन आपको कर पाएंगे यहां पर आपको दो भासा का चुनाव करना होता है जिसमें लगबग 18-19 भासा होती है आप अपने स्टेट के इसाब से जिस भासा में आपका इंट्रेस्ट है वो ले सकते हैं दोनों भासाएं अलग-अलग होनी चाहिए ऐसा नहीं है कि भासा वन में जो आप पर हिंदी ले लिया यहां पर इंग्लिश ले लिया और पेपर के टाइम आपकी तयारी नहीं हो पाही आपका मूड चेंज हो गया तो वहां पर बदलाव की गुंजाइश नहीं है पहले ही आप सोच समझ कर भासा का चुनाव करें 150 मिनिट का समय भी आपको मिलेगा यानी प्रति कॉस्चन एक मिनिट का आपको समय मिलेगा ओनलाइन परिक्षा है तो बबल्स को भनने में भी आपका कोई एक्ष्टा टाइम नहीं जाएगा बस कंप्यूटर का आपको बेसिक नॉलेज होना चाहिए मतलब माउस चलाना आना चाहिए ठीक तरीके से राइट और ले क्ष्टन होते हैं पैडागोजी के और पंद्रा क्ष्टन बनते हैं NCRT कच्छा 345 किताबों से जब से ओनलाइन पर इच्छा हुई है तब से थोड़ा सा EBS में बदलाओ देखने को मिला है उसका करण है अभी तक जो पेपर होता था ओफ-लाइन एक पेपर होता था तो एक क्ष्टन लगबग 10 क्ष्टन आपको मिलेंगे कच्छा 345 की किताबों से और पांच क्ष्टन अब आ रहे हैं थोड़ा सा विवेदता से यानि नेशनल पार्क कोई पूछ लिया कोई दिवस पूछ लिया पहले ऐसा नहीं हो दा था पहला पहले जो आफ-लाइन पेपर नहीं से ये लोग पूछते हैं लेगिन अभी लगबग 5 क्ष्टन आपको विविद्धा से देखने को मिलेंगे इसके लिए आपको अच्छा 6-7-8 की अगर आप साइन्स पढ़ सकते हैं तो एक अच्छा विकल्प है बाकी और तयारी हम आपको कराएंगे कुछ एक्ष्ट का अलग-अलग और इसके लावा मेरातन क्लासे भी कराएंगे चैनल से जुड़े रहें इसके पहले भी हमने सीचेट की बहतरीन तयारी कराई है अब यहाँ पर हम एक सब्जेक्ट वाइस अगर हम डेटेल स्लेबस की बात करें तो यहाँ पर बालविकास में 15 कुश्चन ज आपको समझाती हुए चलेंगे ताकि आप अच्छे तरीके से समझ पाएं कि इस लाइबस में चीजें हैं क्या concept of development and its relationship with learning यानि विकास क्या है और इसका अधिगम के साथ क्या संबंद है तो इसके लिए आपको विकास पढ़ना होगा और अधिगम पढ़ना होगा फिर इसक सिद्धान्त आपकी पढ़ा जाएंगे जितना शलेबस में उसी सी प्रशना आता है सीजेट की एक खास बात है एक question यहाँ पर आजाएगा आपका आनुवानसिक्ता और पर्यावड से कि बच्छे के विकास में आनुवानसिक्ता की क्या भूमिका है पर्यावड की सामाजी कीजिए आपको इसमें देखने को मिलेंगी पियाजे कोहलबर्ग वाइगोच्की को अगर हम मिला लें तो देड़ सो क्वेश्चन का जो पेपर होगा उसमें लगबद 10 क्वेश्चन आपको इन तीनों टॉपिक से मिलेंगे 10 से 15 भी question हो सकते हैं क्योंकि कई बार क्या होता इससे पहले भी कराया गया है प्ले लिस्ट में जाकर की देख सकते हैं तीसरा अगला यहाँ पर टॉपिक है बाल केंडि सिक्षा क्या है प्रागामी यानी प्रगतिशील सिक्षा क्या है जॉन डीवी ने इसका समर्थन किया इसको आगे बढ़ाया इसके लावा बुद्ध से आप से दो से तीन प्रशने पूछा जा सकता है हावर्ड गार्णर से एक प्रशने जरूर आता है इसलिए यहाँ पर अलग से दिया गया है बहु आयामी बहु अधिकता मल्टी डैमेंश्टल इंटेलिजेंस हावर्ड गार्णर ने बुद्धी के कई प्रकार बताया है प्रशना आता है इसके लावा भासा और चिंतन इसके बाद जो लेंगिक पूर्वागरा है समाज निर्मार के रूप में लिंग की क्या भूमिका है यह आप से पूछा जाता है फिर बात करते हैं यहाँ पर असेस्मेंट की अधिगम के लिए मुल्यांकन अधिगम का मुल् लेक्सिया यह सारी चीज़ें आ जाती है इसके लावा शजनसील बालक वेसिष्ट प्रतिभा साली बालक इन सब के बारे में इनकी आवशकताओं को आपको समझना है किस प्रकार की सिक्षड़ विधियों का प्रयोग करना है इन सब की जानकारी आपको इससे सम्मंदित प्रणाय सीटेट के एक्जाम में थांडाइक पावलाव और इनसे कम प्रशनाते हैं पियाजे कोहलबर्ग वाईगोच्की से जादा आते हैं बट आपको फिर भी अधिगम है अधिगम आपके शलहबस में है तो आपको इसके नर पावलाव थांडाइक की थिवरी बेसिक पढ़नी होगी बालक किस प्रकार से सोचते हैं इसके लावा अधिगम के बारे में एक समस्या समाधान करता के रूप में बच्चे की यहाँ पर मुमिका ठीक है समवेग और समवेदनाय प्रेणा और अधिगम इससे प्रशनाता है अधिगम में कौन-कौन से कारक योगदा देते हैं निजी और पर्यावड इनकी बात की आती है बासा कि अगर हम बात करें कोई भी बासा हो हिंदी मेंगौली संस्क्रत और दू 15 कोश्चन पैड़ागोजी 15 कोश्चन पैराग्राफ बेश्ट कही बार ऐसा भी होता है कि दोनों पद्द के ही पैराग्राफ आ जाते ह इसको इगनोर मत करिएगा क्योंकि तीस नंबर आपका यहां से मिलना है कई बार लोगों को लगता है कि यार पैराग्राफ में क्या होता है उसी में कुश्चन चार्ट करके आलसा टिक करना होता है इगनोर कर देते हैं तीस नंबर है पैराग्राफ पंद्रा नंबर लेंग अलग से आपको ग्रामर पढ़ने की आवशकता रही संधिविक्षित समास उपसर्ग से एक एक आध प्रशन आ सकता है एक दो प्रशन आ सकते हैं और पैड़ागोजी की बात करें तो यहां पर लगभग लेंग्वेज में आपको सभी मिस्लेम चलेबस मिलेगा अधिकाम और जन भासा ध्यापन के सिद्धान सुनने और बोलने की भूमिका मौखिक और लिखित रूप में विचारों के संप्रेशर के लिए ब्याकरण की क्या भूमिका इसके जब आपको समझ में आएगा कि किस तरीके से प्रशन पूछा जाता है ठीक है तो पंद्रा क्वेशन भासा संबंदी विकार से प्रशन आ जाता है यहां पर लिखा गया है दो अंदेखे गध्य अनुच्छेद जिसमें बोधगम्यता निसकर्स ब्याकरण और मौखिक योगिता से संबंदी प्रशन आ जाता है उपसर्ग प्रत्ते से एक दो पर्यावाची से प्रशन कभी- पटराज पर ही ठीक है टो यहां पर लेंग्वेज में आप देखेंगे तो लगभग अगय बात करते हैं यहां पर हम गडिति तो गडित में भी 15 कुषच्छान आपके advocate worldview की और 15 कुषच्छन आपके यहां पर आने हैं जी 15 चेब्रिख आपको देखने को मिल रह, होगे बह इतने 25 पैसे के सिक्क्य होंगे या कितने का एक बटा चार कितना होगा या इसको रोमन अंकों में लिए इस प्रकार से प्रश्णा आपको देखने को मिलते हैं आकार और स्थानी समझ स्थानी मान से प्रश्णा आ जाते हैं इसके लावा यहां पर अध्यापन कला संबंदीम इसके लिए आपको बताया ही कि सामुदाई गडित क्या है गडित की भासा क्या है कच्छा एक और दो के बच्चों को गडित कैसे पढ़ा जाता है सिक्षड के इंतरगत क्या समस्य आती है अपचारिक अनौपचारिक विधिया क्या है थोड़ा सा वीडियो बड़ा हो रहा 3-4-5 की EVS NCRT पढ़नी होगी, यह complete आपको 2-3 बार पढ़ना है, हम आपको इसका summarize वीडियो प्रोवाइड कराएंगे, इसको पढ़ने के बाद आप previous यह लगाई है, और जो नए question मिल रहे हैं, उसको आप एक जगे नोट करिए, नए questions जो आपको देखने को मिलते हैं, विव इसमें, ठीक है, दस question तो 100% आपको NCRT, 3-4-5 से ही देखने को मिलने आएंगे, और 15 question आने है, पैडागोजी बेश्ट की बच्चों को हम पर्लियाओर कैसे सिखाएंगे, पर्लियाओर की कौन सी सिख्षडविधी का प्रयोग करेंगे, या कोई topic दे देगा, इसके लिए हम चलेबस की बात करें, तो यहाँ पर दो चीजें आपको common रूप से पढ़नी है, पहला CDP, इसके लावा language 1 और language 2, बाकी के जो सब्दिक्ट होते हैं, वो आप graduation के आदार पर अगर आपने SST से form बढ़ा है, तो आपको social science पढ़ना होगा, 6-8 की NCRT और previous year, और अगर आपने science से form बढ़ा है, तो science की पूरी NCRT की summary 6-8 और previous year, दो चीजें कर आप पढ़ लेते हैं, इसके लावा आप थोड़ा सा practice कर लेते हैं, तो अच्छे नंबरों से आप qualify कर पाएंगे, बहुत जादा अंतर नहीं होता है, CDP और language में, paper 1, paper 2, खाली प्रशन पूछने का level अलग हो वो उस age group के हिसाब से आपको देनी होगी, ठीक है, तो यह सोच करके चलिएगा, जो आप paper 2 के, अगर CDP के question solve कर रहे हैं, तो इसका मतलब है, बच्चा कच्छा 6-8 के बीच में हैं, और जो primary level का question paper अलग कर रहे हैं, तो आपको यह मान करके चला है, कि बच्चा कच्छा 5 तक है, इस हिसाब से आप question का answer करेंगे, श्लैबस में कोई अंतर नहीं है, paper 1, paper 2 में, तो बस आप अगर दोनों form भरे हैं, तीन subject पर अगर आप मजबूत पकड़ बनाते हैं, तो 25-25 नंबर अगर आपका तीनों में आजाता है, तो 75 नंबर आपका ऐसे ही हो गया, 60 में अगर आ इस question भी सही कर ले जाते हैं, social science या फिर science में, तो आराम से आप 100 प्लस score कर पाएंगे, तो उमीद करते हैं, सारे doubt आपके clear हो गए होगे, paper 1, paper 2, दोनों के हिश्लैबस की जानकारी आपको मिल गई है, मिलते हैं next video में, thank you so much, वीडियो को अंतर तक देखने के लिए,